एक बार बाचसा आख्बन अपने दर्बार में आए, दर्बार में आते ही उन्होंने कहा कि किसी ने आज मेरी मुझे नोचनी की जुरूरत की है, उसे क्या सजा दी जानी चाहिए? दर्बारियों में से किसी ने कहा कि उसको सूली पलटका देना चाहिए तो किसी ने कहा कि उसके हाथ काट देने चाहिए तो किसी ने कहा कि उसकी गर्दन को तुरंत धर से उड़ा देना चाहिए बाचसा नाराज हो गए अंत में उन्होंने बिर्बल की उर देखा और बिर्बल से पूछा कि क्या तुम इस बारे में कोई राय नहीं दोगे बिर्बल ने कहा जहाँ पना खता माफ हो इस गुनगार को तो सजा के बजाए उफार देना चाहिए सभी लोग हैरान हो गए कि बिर्बल ये क्या बोल ला है बिर्बल ने आगे बताए जहाँ पना जो व्यक्ती आपकी मूछे नोचनी के जुरुद कर सकता है वह आपके सहज़ादे के सिवा और कौन हो सकता है जो आपकी गोद में खिलता है गोद में खिलते खिलते उसने आज आपकी मुझों को नोच लिया होगा उस मासुम को उसकी इस जुरुवत के बडले मिठाई खाने की मासुम सजा दी जानी चाहिए बात्सा ने ठाका लगाया और अन्याद दर्बारियों को देखने लगी दोस्तों मजा आया न ऐसी अकबर बिलबल की कहानियां आगे हम सुनते रहेंगे सो स्टे ट्यून बाई